हाय गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप Graphic design बड़े ही आसानी से कैसे कर सकते हैं। तो हम थोड़ा इन्फॉर्मेशन आपको देंगे इसके बारे में, जैसे कि आप समझ पाएंगे। आप अपने पीसी के अंदर या फिर मोबाइल फ़ोन के अंदर कोई भी ग्राफिक इमेजेस या फिर डिज़ाइंस आप क्रिएट कर सकते हैं बड़े ही आसानी से, और इसके लिए आपको कोई भी टेक्निकल नॉलेज की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो, किस तरह से टॉपिक फाइंड करेंगे वो अगर आपको आइडिया चाहिए उसके बारे में, तो आप चैट जीपीटी का यूज़ कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे यूज़ किया है, आप देख सकते हैं Graphic design के लिए हम सिलुएट इमेज क्रिएट करने के लिए आइडिया यहाँ पे जनरेट किया था। देख सकते हैं आप यहाँ पे कुछ यहाँ पे प्रॉम्प्ट दिया था और उसके बारे में यहाँ पे हमारे कुछ कीवर्ड जनरेट कर दिया था। तो ऐसे हम यहाँ पे प्रॉम्प्ट भी जनरेट कर सकते हैं कि आपको किस तरह का इमेज चाहिए, आप यहाँ से वो प्रॉम्प्ट जनरेट कर सकते हैं। और उसके बाद आप यहाँ पे को पायलट के अंदर जा सकते हैं, जो कि माइक्रोसॉफ्ट बिंग का एक सर्विस है। तो बिंग का एआई है को पायलट। बिंग सर्च के अंदर आप जा सकते हैं और को पायलट के अंदर जा सकते हैं यहाँ क्लिक करके। तो इस को पायलट के अंदर जाके आप यहाँ पे प्रॉम्प्ट दे सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे दे सकते हैं। हमने यहाँ पे लिखा create a vector silhouette image for monkey head with white background. तो जैसे कि हम यहाँ पे इलस्ट्रेशन करते हैं तो उसके लिए हमें वाइट बैकग्राउंड की ज़रूरत होती है, तो आसानी हो जाता है उसको एडिट करने के लिए, उसको ट्रेस करने के लिए। तो यहाँ से हम उसको जनरेट करते हैं और उसके बाद आप देखते देख सकते हैं हमारे पास इलस्ट्रेटर है और उसके अंदर हम यहाँ पे इमेज को ट्रेस करते हैं और ट्रेस करने के बाद उसको यूज़ करते हैं का वेक्टर फाइल के अंदर। तो वेक्टर फाइल के रूप में इसको कन्वर्ट करके हम यहाँ पे कोई भी प्लेटफॉर्म पे या फिर मार्केट प्लेस के उसको सेल कर सकते हैं लिस्ट करके। तो <clears throat> आप देख सकते हैं यहाँ पे शटर स्टॉक में हमारा अकाउंट है, तो यहाँ पे हम सेल करते हैं और और भी कुछ प्लेटफॉर्म्स है, आगे हम आपको बताएंगे। तो अभी के लिए आप इतना देख सकते हैं कि यहाँ से हम एआई की मदद से फ्री में इमेज जनरेट कर सकते हैं और कोई भी आइडिया हम ले सकते हैं।
तो और उसके बाद
अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप दूसरे प्लेटफॉर्म भी यूज़ कर सकते हैं, उसका भी सॉल्यूशन है हमारे पास।
दूसरा प्लेटफॉर्म भी है, वो है यहाँ पे आप आइडियोग्राम सर्च कर सकते हैं। आइडियोग्राम के अंदर जाके आप ये चीज़ कर सकते हैं और वो बहुत परफेक्ट होता है, क्योंकि graphic design, T shirt design के लिए या फिर टाइपोग्राफी के लिए आइडियोग्राम एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म होता है, उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम उसके बारे में बात करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना अच्छा डिज़ाइन बन चुका है। अभी हमारा नेट बहुत स्लो हो गया, इसलिए दिखा नहीं पा रहा हूँ। नेक्स्ट टाइम हम दिखाएंगे इसको। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इमेज क्लिक करने के बाद ये एक्सपेंड हो जाता है, बड़ा हो जाता है और उसके बाद हम उसको यहाँ पे ट्रेस करके वेक्टर फाइल जनरेट करके इसको हम लिस्ट कर सकते हैं मार्केट प्लेस के अंदर, और वहाँ से जो भी डाउनलोड होगा उसके अंदर तो उससे आप रेवेन्यू निकाल निकाल सकते हैं रेवेन्यू। तो ये हो गया आपका एक पैसिव इनकम, ये कर सकते हैं। और ये चीज़ आप कैसे करेंगे तो डिटेल्स में हम नेक्स्ट बताएंगे, धीरे-धीरे बताते चलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो चलिए आज के लिए इतना ही। तो अगर इस इंफॉर्मेशन आपको अच्छा लगा और इसके बारे में डिटेल्स जानना चाहते हैं तो चैनल को Subscribe करें और वीडियो को लाइक करें। तब के लिए खुश रहे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.